दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे चीन में मिलने वाले कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो सिर्फ चीन में ही बेचे जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेश एयर के बारे में। ये तो हम सभी जानते हैं कि पूरी दुनिया में प्रदूषण का ग्राफ लगातार बढ़ते जा रहा है, लेकिन इसका सबसे ज्यादा असर चीन में पड़ा है। इसीलिए चीन के लोगों ने साफ हवा में सांस लेने के लिए एक नया ही आविष्कार कर दिया। जी हाँ दोस्तों, दरअसल यहाँ की हवा इतनी ज़्यादा प्रदूषित हो चुकी है कि यहाँ पे हवा बोतल और कैन में भर के बेची जाती है। ये हवा पोल्यूशन फ्री देशों से मंगाई जाती है, जो कि आज चीन में भारी मात्रा में बेची जा रही है। दोस्तों, ट्रैफिक जैम तो पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी दिक्कत है, लेकिन चीन में लगने वाला ट्रैफिक जैम दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैफिक जैम होता है। इसमें हैरान होने वाली बात भी नहीं है, क्योंकि चीन की आबादी दुनिया में सबसे ज़्यादा है। ऐसे में ट्रैफिक जैम लगना कोई बड़ी बात नहीं है। दोस्तों, एक बार तो ऐसा भी हुआ था जब चीन में बारह दिनों के लिए ट्रैफिक जैम लगा था। ऐसे में जो गाड़ियां जहां खड़ी थी वहीं बारह दिनों तक खड़ी रहीं। तभी चीन के कुछ कंपनियों ने मिलकर ट्रैफिक जैम से बचने के लिए एक नया तरीका निकाला। दरअसल यहाँ पे ऐसी कई सारी कंपनियां हैं जो लोगों को ट्रैफिक जैम से निकालने में मदद करती हैं। जब कोई शख्स ट्रैफिक जैम में फंसता है तो वो इन कंपनियों के नंबर पे फोन करता है। ऐसे में कंपनियों के एम्प्लॉय आते हैं और लोगों को अपने बाइक पे बैठा के ट्रैफिक जैम से बाहर निकाल लेते हैं। वहीं कंपनी का दूसरा एम्प्लॉय ट्रैफिक जैम में फंसी कार में बैठ के ट्रैफिक खुलने का इंतजार करेगा। जैसे ही ट्रैफिक जैम खुल जाता है, कंपनी के एम्प्लॉय कार को कस्टमर के घर पे ला के पार्क कर देते हैं। दोस्तों, वेंडिंग मशीन तो आपने जरूर देखी होगी, जिसमें पैसे डालने के बाद चिप्स, बिस्कुट वगैरह निकाला जाता है। लेकिन चीन के वेंडिंग मशीन थोड़े अलग होते हैं। यहाँ के वेंडिंग मशीन में पैसे डालने के बाद जिंदा केकड़े निकाले जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, चीन के वेंडिंग मशीन में जिंदा केकड़े होते हैं, जिन्हें महज कुछ पैसे डालने के बाद बाहर निकाला जा सकता है। इतना ही नहीं बल्कि इन केकड़ों को खाने के लिए सॉस भी दिया जाता है। दोस्तों, अगर आप चाय पीने का शौक रखते हो तो आपको चीन में थोड़ी सी सावधानी बरतनी पड़ेगी, क्योंकि चीन में मिलने वाला पांडा टी बिल्कुल अलग होता है। दरअसल इस चाय को पांडा के पोटी से बनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपको शायद यकीन ना हो लेकिन ये सच है। आपको जान के हैरानी होगी कि चीन में मिलने वाले पांडा टी की कीमत सतहत्तर हजार रुपये है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि चीन के लोगों का ये मानना है कि पांडा टी कैंसर जैसी बड़ी बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है। यही वजह है कि पांडा टी की गिनती दुनिया के महंगे चाय में की जाती है। दोस्तों, Welmart दुनिया की सबसे बड़ी शॉपिंग कंपनी है। इस कंपनी में काम करने वाले एम्प्लॉय की संख्या बाईस लाख है। लेकिन दोस्तों, चीन में मौजूद Welmart दुनिया के Welmart से बिल्कुल अलग है। दरअसल यहाँ के Welmart में जिंदा जानवर भी बेचे जाते हैं। इतना ही नहीं बल्कि यहाँ के कई सारे सुपरमार्केट में आपको जिंदा जानवर बिकते हुए दिख जाएंगे। यहाँ पे आपको मेढक, सांप और मगरमच्छ जैसे जानवर देखने को मिलेंगे।
दोस्तों, चीन के लोग अपने बच्चों को एक अजीबोगरीब पैंट पहनाते हैं जिसका नाम है बर्ड स्लिट पैंट। दरअसल चीन के लोग अपने बच्चों को डायपर्स पहनाना पसंद नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ के लोग अपने बच्चों को इस तरह के पैंट पहनाते हैं। इन लोगों के अनुसार इस पैंट को पहनने के बाद बच्चा ज़्यादा कंफर्टेबल फील करता है। साथ ही पोटी कराने के लिए पैंट खोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। रूबी टिप्ड चॉपस्टिक। ये तो हम सभी जानते हैं कि चीन के लोग खाने के लिए चॉपस्टिक का इस्तेमाल करते हैं। चीन में लकड़ी, प्लास्टिक, यहाँ तक कि सोने के भी चॉपस्टिक मिलेंगे। लेकिन दोस्तों, चीन में महंगे से महंगे चॉपस्टिक भी मिलते हैं जो कि चंदन की लकड़ियों से बनाए जाते हैं। इसे और भी अच्छा बनाने के लिए इसमें बेहद खूबसूरत कारीगरी भी की जाती है। इतना ही नहीं बल्कि इसके निचले हिस्से में होते हैं छोटे छोटे रूबीज जो कि आपके खाने के एक्सपीरियंस को हंड्रेड टाइम बढ़ा देंगे। इसकी कीमत तकरीबन चौंतीस हजार रुपये होती है। दोस्तों, china और जापान में काफ़ी तनाव होने के बाद भी इन दोनों में कई सारी समानता है, जैसे कि इनकी चिंकी आंखें और फलों को मूर्तियों में बदलने की आदत। यहाँ पे सेब और नाशपाती के फलों को मूर्तियों के जैसे बनाना एक कला है। साथ ही इसे china के संस्कृति का एक अहम हिस्सा भी माना जाता है। ये लोग इन फलों को इस तरह के सांचे में डालते हैं कि ये फल मूर्तियों के जैसे दिखने लगते हैं। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।